इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Lactipan Fibre स्वादिष्ट नींबू कब्ज के इलाज में इस्तेमाल की जाने वाली एक संयोजन दवा है। यह मल को नर्म करके काम करता है जो मल के आसान मार्ग में मदद करता है। Lactipan Fibre Delicious Lemon का सेवन डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही करना चाहिए। इसे भोजन के साथ या बिना लिया जा सकता है। आपको अपने डॉक्टर की सलाह की मात्रा लेनी चाहिए और आप चाहें तो इसे पानी या फलों के रस के साथ मिला सकते हैं। सबसे अधिक लाभ पाने के लिए नियमित रूप से इस दवा का प्रयोग करें और इसे प्रत्येक दिन एक ही समय पर लेने का प्रयास करें। यह कितनी अच्छी तरह काम कर रहा है, इसके आधार पर आपकी खुराक ऊपर या नीचे जा सकती है। आपकी सलाह से अधिक न लें और यदि आप एक खुराक चूक जाते हैं तो इसकी भरपाई के लिए एक अतिरिक्त खुराक न लें। Lactipan Fibre स्वादिष्ट नींबू काम करने में कम से कम 48 घंटे लगते हैं। अपने डॉक्टर से बात करें यदि आपको तीन दिनों के बाद भी कब्ज है। सबसे आम दुष्प्रभाव मतली और उल्टी हैं। ये आमतौर पर हल्के होते हैं और कुछ दिनों के बाद चले जाते हैं। आप बीमार भी महसूस कर सकते हैं या हो सकते हैं। आप बहुत सारे तरल पदार्थ पीकर भोजन के बीच अपनी दवा लेकर दुष्प्रभावों से बचने में मदद कर सकते हैं। कभी-कभी लोग गंभीर पेट दर्द, गंभीर दस्त, मनोदशा में बदलाव और दौरे सहित गंभीर दुष्प्रभाव विकसित करते हैं। अगर आपको इनमें से कोई भी दिखाई दे तो तुरंत अपने डॉक्टर से बात करें। Lactipan Fibre स्वादिष्ट नींबू लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आपको मधुमेह है या यदि आप दूध चीनी यानी कि लैक्टोज असहिष्णु को पचाने में असमर्थ हैं। यदि आप लंबे समय तक इस दवा का उपयोग करते हैं तो आपका डॉक्टर आपको खनिज स्तर यानी कि जैसे पोटेशियम और सोडियम की जांच के लिए कभी-कभी रक्त परीक्षण करवाना चाहता है। इस दवा को लेते समय अन्य रेचक दवाएं न लें और अगर आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं तो अपने डॉक्टर से जांच लें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।